हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में एक बार फिर से आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हमने हमारा प्रोनाउंसिएशंस देखा था कि कैसे हम किसी भी वर्ड को कैसे प्रोनाउंसिएट करेंगे, कैसे उसको एकदम प्योर लैंग्वेज में या फिर शुद्ध वर्ड में उसको समझेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। तो I hope आपने वो वीडियो देखा होगा, आपको पसंद भी आया होगा फ्रेंड्स, ठीक है। आज की वीडियो में हम देखेंगे फ्रेंड्स हमारा नेक्स्ट यूजेस, हमारा जो यूजेस है फ्रेंड्स, जैसे किसी भी काम को करते ही रहोगे क्या, ठीक है। जैसे फ्रेंड्स एग्जाम्पल हमारा है, अब सोते ही रहोगे क्या, या फिर अब पढ़ते ही रहोगे क्या, या फिर अब सोचते ही रहोगे क्या। ये फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट हमारे सेंटेंस होते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट यूजेस होते हैं हमारी डेली लाइफ के लिए। हम बोलना तो चाहते हैं friends, but lack of knowledge हमें पता नहीं होता कि हम कैसे बोलें फ्रेंड्स, ठीक है। तो हमारा जो लगाने का तरीका होगा फ्रेंड्स, किसी भी काम को या फिर किसी भी इस सेंटेंस में, इस यूजेस में क्या लगाएंगे, सबसे पहले Will You Keep, ठीक है फ्रेंड्स। जैसे कि क्या, Will You Keep, उसके बाद फिर हमारा जो ये रहेगा सब्जेक्ट, उसके बाद ओनली, ठीक है। जैसे आइए एक देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा सबसे पहले क्या है, अब सोते ही रहोगे क्या, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, Will You Keep, ठीक है, Will You Keep हो गया। क्या चाहे आगे लगाएं या पीछे लगाएं कोई फर्क नहीं पड़ता। क्या आप सोते ही रहोगे या फिर कि अब सोते ही रहोगे क्या, तो उसका क्या होगा, Will You Keep, सोना का क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, स्लीप, ठीक है। कंटिन्यूअस में है, सोते ही रहोगे क्या, मतलब स्लीपिंग हो जाएगा, ठीक है। Will You Keep Sleeping Only, अब सोते ही रहोगे क्या, मतलब क्या, Will You Keep Sleeping Only, ठीक है। आइए नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स, I hope कि आपको समझ में आएगा। जस्ट स्टेप वाइज लिखना है। जैसे अब पढ़ते ही रहोगे क्या, तो यहाँ का क्या हो जाएगा, Will You Keep, ठीक है, Will You Keep क्या करते रहोगे, पढ़ते, तो रीडिंग, ठीक है। कंटिन्यूसली आ रहा है, पढ़ते ही रहोगे क्या, तो मतलब रीडिंग, ठीक है। कंटिन्यूसली रहेगा तो I N G लगाएंगे, उसके बाद ओनली, मतलब क्या सिर्फ पढ़ते ही रहोगे या फिर इसको हम अपने या फिर इसमें बोलेंगे कि अब पढ़ते ही रहोगे क्या, तो क्या होगा, Will You Keep Reading Only, ठीक है फ्रेंड्स। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। आइए नेक्स्ट देखते हैं। जैसे है अब सोचते ही रहोगे क्या, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, Will You Keep, ठीक है। इसके बाद क्या होगा फ्रेंड्स, Will You Keep, उसके बाद सोचते ही रहोगे मतलब क्या, सोचना का think, T H I N K, सोचते ही रहोगे मतलब I N G, continuously हो रहा है तो Will You Keep Thinking Only, मतलब क्या कि आप सोचते ही रहोगे या फिर आप सोचते ही रहोगे क्या। उसके बाद हम चूंकि सवाल पूछ रहे हैं फ्रेंड्स, तो हमारा लास्ट में क्या रहेगा, क्वेश्चन मार्क। तो I hope कि फ्रेंड्स इस टाइप के आपको एग्जाम्पल समझ में आ गए होंगे। वीडियो अच्छा लगे फ्रेंड्स लाइक करिए, शेयर करिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए फ्रेंड्स। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.